Hello everyone, मैं सुष्मिता त्रिपाठी स्वागत करती हूँ आप सभी का banking wallah ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। अगर आप मुझे देख सकते हो, सुन सकते हो तो बताओ फटाफट एक एक कप कॉफी भेज कर। Okay, so if everything is okay, clearly audible, visible, सब बढ़िया है तो बता दो and we will start the session then. Okay, आज क्लास होगा लग रहा है, हो तो रही है क्लास, कैसी होगी? Hrithik, Nandini, Nikhil, Nobita, Varsha, Kuldeep, Vanshika, Racer Hill, Janvi, Vijay, good morning good morning good morning. जाने ही वाले थे हम लोग, अरे ऐसे मत करो यार। <laughs> चलो शुरू करते हैं क्लास को, बढ़ते हैं सेशन की तरफ। जैसा आप लोगों को पता है कि आज के सेशन में हम लोग सिर्फ और सिर्फ ना एमसीक्यूज करने वाले हैं। So will only be focusing on M C Qs, कोई डिटेलिंग न्यूज़ की आज की नहीं होगी। अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो you people are most welcome in my current affairs session from Monday to Saturday eight A M. लेकिन आज की सेशन में मैं सिर्फ एमसीक्यूज करूंगी। कल का पेपर तुम लोगों का कैसा हुआ था? जो लोग यहाँ पर हो, कोई पेपर देने गया था? अगर तुम लोगों ने नोटिस किया हो तो मैं यहाँ पे क्लास ले रही हूँ सेवन से, सेवन से लेकर के मैंने क्लास चौबीस तक ली है, ठीक है। और उसमें से ना कम से कम पंद्रह क्वेश्चंस आए हैं। तो मतलब सोचो, ये मुझे इतनी अच्छी बात लगी, कल मैंने नोटिस करी इस बात को। इनफैक्ट मेरे पास स्क्रीनशॉट है आठ दस के, तो मैंने स्क्रीनशॉट रख लिए ताकि अगर बच्चा पूछेगा तो दिखा दूंगी। बच्चा बोलता रहता है पढ़ाया हुआ नहीं आया, but this time I was so proud. मतलब मैंने अपनी क्लास शुरू करी है यार, सात नवंबर से यहाँ क्लास शुरू करी है, है ना। सात नवंबर शाम वाली मैंने आठ नवंबर से शुरू करी और ये चली आपकी चौबीस तक। अगर आप इन सारी क्लास को मिला लो ना, current affairs और शाम वाली क्लास, तो you will get कि काफी सारे क्वेश्चंस थे जो मिले थे and I was so so proud. मतलब यार ठीक है, मैं अपने भोकाल में नहीं आती, लेकिन बहुत प्राउड फील हो रहा था। मेरे पास में तो कितने स्क्रीनशॉट है, अभी दिखाऊंगी तुम लोग को साढ़े दस बजे। I have so many screenshots. तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा था कि इतने सारे क्वेश्चन, आप लोग खुद सोचो ना कितने ही दिन हुए, इधर आप लोग निकाल लो दो, इधर निकाल लो दस, अप्रोक्स, मतलब आप लोग मान के चलो कुछ पंद्रह से सोलह क्लासेस हुई थी और इस पंद्रह सोलह क्लास में से पंद्रह क्वेश्चन आ गया, समझ रहे हो? मतलब इसी से कहती हूँ पढ़ो चाहे कहीं से, सिलेक्शन होगा यहीं से, तो यहाँ टिके रहो, ठीक है। इतने दिन में इतना आ गया ना, तो मैं गारंटी कर सकती हूँ कि हाँ भाई आप लोगों का बढ़िया होने वाला है। जैसा मैंने आपसे कहा कि कंटेंट मेरी बहुत तगड़ी रहने वाली है और अब तो मेरे साथ में कंटेंट टीम भी इतनी तगड़ी है ना कि आप लोगों को बहुत ही शानदार सा सब यहाँ से मिलने वाला है। तो लगे रहो ना साथ में, लगोगे फिर पता चलेगा कि हाँ कितना सही है यहाँ से प्रिपेयर कर रहे हो। तो एनीवे चलो हम लोग क्लास को शुरू करते हैं। और मुझे इतनी ज़्यादा खुशी हो गई थी कि I was having that pain of slip disc, लेकिन मैं खुशी में सब भूल गई कि मुझे पेन हो रही है, मुझे शॉपिंग जाना था। I was just happy, wow ये सारे क्वेश्चंस आ गए इतने दिन में। एनीवे चलो शुरू करते हैं हम लोग, ठीक है। As per government notification dated November seventeenth, the maximum tenure of C E O and M D for the appointment has been extended to how many years from earlier five, seven, eight, nine, ten, twelve? What is the answer? Good morning.
Okay okay, तो पहला आंसर मुझे मिल रहा है रेसर हिल से, he is answering ten. Sumit शुक्रिया शुक्रिया। यस, इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा दस, ठीक है। तो अभी हाल फिलहाल में एक नोटिफिकेशन की गई थी जारी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, जिसमें उन्होंने कहा था कि जो भी सी ई ओ एम डी है इनका जो टेन्योर है ये पाँच से बढ़ा करके दस साल किया जाएगा। कुछ दिन पहले एक और नोटिफिकेशन आई थी जिसमें कहा गया था कि जो कॉमर्शियल बैंक है, यहाँ मैं सिर्फ कॉमर्शियल बैंक की बात करती हूँ और यहाँ पे जब हम बात करते हैं तो ये सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस की बातें होती है, ठीक है। तो जब भी हम बात करते हैं कमर्शियल बैंक की, यहाँ पे कहा गया था कि एक ही व्यक्ति एक पोस्ट पे होल टाइम डायरेक्टर, एम डी वगैरह पे फिफ्टीन ईयर्स तक कंटिन्यू कर सकता है। So do not get confused, okay. Next question देखो, Tabassum Govil who passed away at the age of seventy eight was an historian, politician, actress, scientist or none. What is the answer? Kuldeep, nothing will be in deep today, ठीक है, तो do not think कि मैं डीप में एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। बिल्कुल बिल्कुल पलक, इनफैक्ट तुम अगर क्लास ज्वाइन करती हो तो तुम्हें बाकी सबसे ज्यादा बेनिफिट मिलेगा क्लास का। चलो खैर देखो, क्वेश्चन में आपसे पूछा गया तबस्सुम गोविल के बारे में कि ये कौन सी आ, किस बिजनेस को बिलोंग करती थी, बिजनेस नहीं एक्चुअली किस सेक्टर को बिलोंग करती थी। She was an actress, ठीक है। और ये मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके आने के बहुत सारे चांसेस हैं। इन्होंने काफी सारे दूरदर्शन के शोज को भी जो है होस्ट कर रखा है, इनको याद रखिएगा आप लोग, तबस्सुम गोविल। अभी फोटो नहीं लगी है वरना आप लोगों को शायद इनका चेहरा याद आ जाता। Next question, R B I along with which institute or organization is working to develop a food inflation project framework, ठीक है। आर बी आई किसके साथ में मिल करके फूड इन्फ्लेशन प्रोजेक्शन फ्रेमवर्क को डेवलप करने को कही है? NITI Aayog, I C R I E R, I I M Ahmedabad, I S I या N C I sorry N C A E R. What is the answer? The answer here is what? देखो ये अभी कहा है आर बी आई ने कि I C R I E R के साथ में मिल करके फूड इन्फ्लेशन प्रोजेक्शन फ्रेमवर्क शुरू करेगी। क्या आप में से किसी को भी याद है क्या कि अभी हमारे वहां पर जो फूड प्राइस इन्फ्लेशन लाया गया था एफ ए ओ के द्वारा, इन्होंने क्या बेस ईयर यूज किया था? इन्होंने बेस ईयर कौन सा यूज किया था? किसी को याद आ रहा है? मैंने आप लोगों को ये कई बार बताया था। ऑप्शन में दे देती हूँ, दो हज़ार बारह चौदह, दो हज़ार चौदह सोलह, दो हज़ार सोलह अठारह, दो हज़ार अठारह बीस और नन ऑफ the above. मेरा क्वेश्चन है कि जब एफ ए ओ ने अभी हाल फिलहाल में फूड प्राइस इन्फ्लेशन इंडेक्स जारी करा था तो उन्होंने बेस ईयर किसको अज्यूम किया था? बारह चौदह चौदह सोलह सोलह अठारह अठारह बीस या none of the above. You have to answer. दो हज़ार सत्रह अठारह रॉन्ग है, दो हज़ार ग्यारह बारह भी रॉन्ग है।
चलो अगला क्वेश्चन देखो। Who among the following has been appointed as election commissioner? Arun Goyal, Rajiv Kumar, Sushil Chandra, Vivek Joshi, Anup Kumar, uh, sorry Anup Chandra Pandey. The answer here is what? ये भी हम लोगों ने कर रखा था। आपसे पूछा गया इलेक्शन कमिश्नर, तो किसे अपॉइंट किया गया था? अरुण गोयल जी को किया गया था। राजीव कुमार हमारे वहां पर क्या है? C E C, chief election commissioner. ये ट्वेंटी फिफ्थ है, ये ट्वेंटी फोर्थ है। विवेक जोशी जी को कुछ दिन पहले आर बी आई के डायरेक्टर्स में अपॉइंट किया गया था। तो शायद आप लोगों को याद होगा हमारे वहां पे हर साल ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी को, यस ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी को हर साल हमारे वहां पर वोटर्स डे मनता है, क्योंकि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी को क्या बनाया गया था? ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का निर्माण किया गया था उन्नीस सौ पचास के अंदर। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Which of the following is an incorrect option for Network Readiness Index twenty twenty-two report? India has improved its position by six lot and is now placed at fifty-first rank. The report has been prepared by Washington D C based Portulans Institute. U S ranked first, followed by Singapore and Sweden. India secured first rank in A I talent concentration. The twenty twenty-two N R I report maps the network-based readiness landscape of one thirty-one economies. आपको बताना है इसमें से कौन सा पॉइंट गलत है। फटाफट आंसर्स करो, कोई तो बताओ। ए ए ए अच्छा, तो इंडिया की क्या रैंक थी दोस्तों बताइएगा। यस, यहाँ पे बहुत क्लियर, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको वो टिक भी कर दिया था। इंडिया की रैंक फिफ्टी फर्स्ट ना होकर क्या थी, सिक्सटी फर्स्ट थी। ठीक है, अब मेरी एक बात ध्यान देना आप लोग, एक कभी भी एक चीज को आप एक, एक ट्रेंड नोटिस करना, जब भी एक्सप्लेनेशन का पॉइंट आता है, जब भी कोई भी सेंटेंस लंबा जाता है, अगर हम लोग normal A B C D आसान सा ना रखे, उसे लंबा कर दे सेंटेंस को, तो जो क्राउड होता है वो अपने आप डिस्पर्स होके कम हो जाता है। ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम मैंने देखा है। अब आपको अगर कल याद हो, आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था कि एच डी I में इंडियन सब कॉन्टिनेंट में सबसे अच्छा किसका प्रदर्शन हुआ था? श्रीलंका का था, और ये आप लोगों को क्लास की एक्सप्लेनेशन में ही मिला था। तो जो केवल एच डी I और उसकी रैंक पढ़कर गया होगा वो तो जाकर वहां नहीं कर पाया होगा। पढ़ने को तो उसने अपना कोरम पूरा किया कि मैं एच डी I पढ़कर आया हूं, पर एच डी I से तो क्वेश्चन पूछा ही नहीं गया, तो क्या फायदा तुम्हारे पढ़ने का, क्वेश्चन तो कुछ और पूछ लिया गया। तो क्वेश्चन के साथ अगर एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहे हो दोस्तों, तो समझ लो कि तुम अपने आप को एक बहाना दे रहे हो और अपने सिलेक्शन के चांस को कम कर रहे हो। ये नहीं करना है, भले बोर हो लेकिन पढ़ना तो है, सिलेक्शन तभी होगा। ठीक है, फिर बैंक की गद्दी पे बैठ के बोर होते रहो, कोई दिक्कत नहीं है। चलो बात करते हैं। इंडिया ने अपने पोजीशन को छह प्लेस ऊपर करके सिक्सटी फर्स्ट कर दी है, जैसा कि नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स रिपोर्ट अभी अभी आपके वहां पर आई है। जो लेटेस्ट वर्जन है इस रिपोर्ट में, नेटवर्क रेडीनेस में, ये एक सौ इकतीस इकोनॉमीज पे की रिपोर्टिंग की गई है यहाँ पर। ठीक है, जो भी उनके परफॉर्मेंस रहे चार अलग अलग पिलर्स पे, कौन कौन से पिलर्स थे देख लो, technology, people, governance and impact, ठीक है, जिसमें अट्ठावन वेरिएबल्स ये कवर करके और फिर हर जगह की रिपोर्ट तैयार की है। इसको प्रिपेयर करने वाली है पोर्टुलांस इंस्टीट्यूट, ठीक है, ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होती है। इंडिया ने केवल अपनी रैंकिंग इसमें ही नहीं इम्प्रूव की है, इसके साथ में इनका स्कोर भी अच्छा हुआ है। सबसे अच्छी बात थी इंडिया की फर्स्ट रैंक थी ए आई टैलेंट कंसंट्रेशन के अंदर, ठीक है, सेकेंड रैंक थी मोबाइल ब्रॉडबैंड के अंदर, ओके, फिर इंटरनेट ट्रैफिक और international internet bandwidth. Third rank थी किसमें, annual investment in telecommunication services, domestic market size, और फोर्थ थी आई सी टी सर्विसेज में। मैंने आपसे जिस दिन ये क्लास में पढ़ाया था ये पूरी खबर, उस दिन भी मैंने आपको कहा था कि ये भी बहुत ध्यान से पढ़ के जाना है आप लोगों को। फिफ्थ किस में थी, फिफ्थ थी आप लोगों की building internet subscription, A I scientist publication. तो ये सारे इनकी रैंक थी। इंडिया जो देख लो आप लोग, thirty six lower middle income countries में इंडिया की जो रैंक थी ये थी थर्ड, ठीक है, thirty six lower middle income countries में इंडिया की रैंक थर्ड थी। यू एस टॉप पर था, नीदरलैंड्स आपका फोर्थ पर था, सेकंड पर सिंगापुर और थर्ड पर आपका स्वीडन, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नहीं सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपसे, Read the following and choose the correct option for Donyi Polo. It is the first green uh, greenfield airport. It was recently organized, uh, inaugurated by Pema Khandu. Donyo means the sun while Polo means the moon. आपको बताना इसमें से कौन सा सही है। पहला बोल रहा है तीनों सही है, दूसरा बोल रहा है केवल दूसरा सही है, तीसरे में बोला गया है फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों इनकरेक्ट है, चौथे में बोला जा रहा है फर्स्ट एंड सेकंड करेक्ट है, लास्ट में सेकंड एंड थर्ड करेक्ट है। बताइएगा क्या आंसर होगा। ओके, सो मुझे सबसे पहला आंसर मिल रहा है D. Vijay is answering D. Then ऐसा मैम मैं नहीं मैम बोलेंगी है मतलब। Razor L is answering one and three. Sasmita, Tanwar, Sujit, Nandini, Harry, Pooja, Sushmita ma'am के शिष्य, शुक्रिया शुक्रिया। चलो ठीक है, तो देखते हैं हम लोग जरा बात कर लेते हैं अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो दो तो हमें क्लियर ही है, अब देखना है इसका इनॉग्रेशन किसने किया था। यहाँ पे क्लियर होगा तो हमें सब क्लियर हो जाएगा। इनॉग्रेशन किसके द्वारा किया गया था? प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा। और हर बार जब हम न्यूज पढ़ते हैं तो यही सबसे पहली लाइन होती है, प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसका इनॉग्रेशन किया। तो अपने आप वो पॉइंट आपका गलत हो जा रहा था। प्रधानमंत्री मोदी जी ने इनॉग्रेशन किया था पहला ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का अरुणाचल प्रदेश, दोनियो पोलो एयरपोर्ट। कहाँ किया गया? ईटानगर। ये अरुणाचल प्रदेश का थर्ड है, लेकिन ग्रीनफील्ड पहला है। दोनियो पोलो एयरपोर्ट जो सॉरी फोर्थ है अरुणाचल प्रदेश का, ये फोर्थ ऑपरेशनल एयरपोर्ट हो जाएगा इनके लिए, लेकिन ग्रीनफील्ड फिर मैं कहूंगी पहला है। यहाँ पर दोनियो का मतलब होता है सन, जबकि पोलो का मतलब होता है मून। ओके, जो एयरपोर्ट है ये पहला ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट होगा अरुणाचल प्रदेश के अंदर, और इसको कितनी कॉस्ट पे बनाया गया? सिक्स फोर्टी करोड़ की कॉस्ट पर बनाया गया है। अब एयरक्राफ्ट मूवमेंट वगैरह बढ़ जाएगा, वो आप लोग एक बार ही देख लेना। अगर हम लोग इस ऑप्शन के हिसाब से जाते हैं तो this was wrong, लेकिन first and third were correct. उसके हिसाब से अगर हम देखें कि हमारा कौन सा सही है, B, because only option two is incorrect. अगला देखो, Union Minister for Port Shipping Waterways Ayush Sarbananda Sonowal announced India's first national centre of excellence for green port and shipping, major initiative by Ministry of Ports. Read the following and choose the correct option. It was announced at recently concluded in Marco in Mumbai. The Energy Resources Institute is knowledge and implementation partner. Port have aimed to reduce carbon emission per ton of cargo handled by thirty percent by twenty thirty. फिर से आपसे पूछा जा रहा है क्या इसमें सही होगा, बताइएगा। हेलो राकेश, तुम तो बहुत दिनों के बाद मुझे दिखे यार, कहाँ थे तुम? चलो चलो आंसर करो, आंसर करो फटाफट फटाफट फटाफट। ओके, सबसे पहला मुझे आंसर मिला है प्रियंका से, she is answering C. Then Harsh is answering B. Anyone else? Racer Hell is answering all all. Then Vijay, Priyanka, Kuldeep, Tanwar, सभी लोग आंसर कर रहे हैं। अभिषेक, ठीक है, चलो देख लेते हैं जरा, हम यहाँ बातें करते हैं। देखो, Union Minister for Port Shipping ने अभी अभी जो है अनाउंस किया भारत का पहला National Centre of Excellence for Green Port and Shipping, ठीक है। तो इसकी अनाउंसमेंट सॉरी अनाउंसमेंट की गई थी इन मार्को दो हज़ार बाईस मुंबई के अंदर, ठीक है। चलो ठीक है, यानी कि इसके हिसाब से पहला ऑप्शन तो हमारा करेक्ट था, ठीक है। अब बात आती है कि इसका नॉलेज और इम्प्लीमेंटेशन पार्टनर कौन होने वाला है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, तेरी जो है the Energy and Resource Institute is the knowledge and implementation partner for this project, यानी कि सेकेंड ऑप्शन भी करेक्ट था। तीसरी लाइन में आपसे बोला था कि जो पोर्ट होगा इसका एम है कि रिड्यूस किया जाएगा कार्बन एमिशन को per ton of cargo handled by thirty percent by twenty thirty. उस हिसाब से तीसरा भी सही है। तो अगर हम इसको देखते हैं इसका आंसर क्या होगा, all of them are correct, ठीक है। Next, which of the following is an incorrect option for successful launch of Vikram S, India's first privately developed rocket? It was developed by Skyroot. Vikram S lifted off on, on a mission Prarambh. It was successfully launched in suborbital mission from the Sounding Rocket Complex at Thumba Spaceport. The Indian National Space Promotion and Authorization Center has been operating as a single window autonomous nodal agency for the Department of Space to boost the private space sector economy. The rocket reached an altitude of eighty-one point five kilometer with three payload, weighing a total of eighty-three kilograms. आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो इनकरेक्ट है। आंसर करो भाई सभी लोग। Good morning Chandan, Geetanjali Dhal, I love you, you love whom?
C C C C C यानी कि it was launch from sounding rocket complex at Thumba space port, ठीक है, ये तुम लोग कह रहे हो, ठीक है। चलो तो अगर हम लोग बातें कर लेते हैं, देखो जरा इधर देख लो, स्काई रूट वाला आपको शायद याद होगा, इस मिशन का नाम प्रारंभ था, सही होगा, इन स्पेस वाला पॉइंट सही है। ऑप्शन यहाँ पे जो आप लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूजन होना चाहिए वो ई और सी में होना चाहिए, उसमें आप लोगों ने बता ही दिया थुम्बा नहीं होगा ये, ठीक है। चलो खैर बात करते हैं हम लोग। तो भारत का पहला सबसे खास बात यह है ना कि ये प्राइवेटली डेवलप्ड रॉकेट है विक्रम एस, ठीक है। इसको अभी लॉन्च किया गया है सब ऑर्बिटल मिशन में, और इसको लिफ्ट किया गया था एक मिशन पे जिसका नाम था प्रारंभ, the beginning. Two point three minute के बाद से इसका लिफ्ट ऑफ हुआ है, वो सब रहने देते हैं। अभी हम लोग ये देखते हैं कि इसका जो लिफ्ट ऑफ हुआ है वो कहाँ से हुआ है। After four point eight four minute the rocket splash down into the Bay of Bengal at around from Sriharikota, ठीक है। तो ये आप लोग देख सकते हो। इसके अलावा स्काई सॉरी जो लोड्स के बारे में लिखा हुआ था वो एक थोड़ा सा डिफरेंट पॉइंट हो जा रहा था, लेकिन अगर आप लोग इस पॉइंट को देख लोगे तो यहाँ भी क्लैरिटी आ जाएगी। तो ये आप लोगों का थुम्बा ना होकर क्या था, Sriharikota. Rest all the points were correct, यानी ये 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 करेक्ट है, सी आपका रॉन्ग था। Which of the following is an incorrect option, uh, incorrect option for the B T S twenty twenty-two? Inaugurated by P M Modi, twentieth edition. Central theme was Tech for Next Gen. During the summit, Google signed an M O U with the government of... है? मैंने कुछ भी नहीं किया। चलो। During the summit, Google signed M O U with government of Karnataka to support its vision to promote innovation. B T S hosted India U S A Tech Conclave two point oh. आपको बताना है इसमें से गलत क्या है। जल्दी जल्दी आंसर्स करो फटाफट फटाफट। सुष्मिता मैम की शिष्या तो इतनी सॉरी की कोई बात नहीं है यार, रिकॉर्डेड कर लेना, देखने से मतलब है तुम्हें पता होना चाहिए क्या हुआ है, ठीक है, that is more important. चलो आंसर करो भाई जो भी लोग हो। चलो ठीक है, मैं ही करती चलती हूँ because बहुत लेट आ रहे हैं आंसर्स आप लोगों के। तो मुझे ऐसा लगता है कि जब हम लोगों ने B T S B T S पढ़ा था तो शायद आपको यहाँ इस वाले पॉइंट पे ध्यान देना चाहिए था। आ जाओ देखते हैं। तो अभी हाल फिलहाल में मोदी जी ने इनॉग्रेट किया है बी टी एस का ट्वेंटी फिफ्थ एडिशन। ये मैं जब भी आपको पढ़ाती हूँ तो एक बार कहती हूँ भाई इस पे ध्यान दो सभी भाई लोग कि ये ट्वेंटी फिफ्थ एडिशन है, एडिशन भी पूछा जाता है, ये मैं बहुत बार कहती हूँ, डिपेंड करता है आप लोग इसे कितना सीरियस लेते हो। खैर चलो बातें करें तो ये पहला ही पॉइंट हमें, सॉरी सेकंड पॉइंट में पता चल गया कि ये आपका इनकरेक्ट है क्योंकि ऑप्शन में आपसे इनकरेक्ट पूछा था। बाकी ये जितने भी पॉइंट है ये सब के सब सही है और ये बहुत बार हो चुके हैं, ठीक है। तो इसका आंसर था बी, this was incorrect, बाकी सारा सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, read the following and choose the correct option for leadership in family planning awards. It was announced at the International Conference on Family Planning held in Pattaya, Thailand.
India is the only country to have received award in country category. Mission Parivar Vikas, one of government's flagship program to reduce unmet need in family planning, has also been a critical factor in overall improvement. आपको बताना है कि इसमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। ये आसान हो जाएगा, जल्दी बताओ, आंसर फास्ट पीपल। देखो अब अगर हम लोग ध्यान देते हैं, क्या इसमें से कोई गलत दिख रहा है? मुझे तो नहीं दिख रहा है। आओ बात करते हैं। तो अभी अभी एक्सेल अवार्ड अनाउंस किया गया था, भारत इकलौती ऐसी कंट्री थी जिन्हें कि कंट्री कैटेगरी में दिया गया था इंप्रूवमेंट के लिए, ठीक है। आओ देख लेते हैं। तो recently this was held twenty twenty-two in country category at international conference on family planning held in Pattaya city Thailand, ठीक है। तो अगर आप लोग देखो यहाँ लिखा हुआ है India is the only country to have received the leadership in family planning award, ठीक है। यहाँ पे देखो ये दो पॉइंट तो अपने आप ही करेक्ट हो गए शुरू के। अब मिशन परिवार विकास की बात हो रही है, ये भी मैंने आपके साथ डिस्कस किया था। यहाँ पे लिखा हुआ है मिशन परिवार विकास, जिसका कि ये मैं अनमेट नीड को कम करना, ये एक बहुत ही बड़ा फैक्टर रहा है ओवरऑल इंप्रूवमेंट पे, यानी कि ये तीसरा भी करेक्ट है। इसके हिसाब से क्या हो जाएगा, all of them are correct. Women's Entrepreneurship Day is observed on when every year? November seventeen, eighteen, nineteen, twenty और twenty-one। बताओ भाई, पूछा गया आपसे वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप डे कब मनाया जाता है। मुझे ऑप्शंस में अभी कोई आंसर मिला क्या? अभी फिलहाल में तो आप लोगों का कोई भी आंसर नहीं मिला। कोशिश करो, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। नाइनटीन, इलेवन, नाइनटीन, सी। चलो देखते हैं। हर साल उन्नीस नवंबर को वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप डे मनाया जाता है ताकि जो भी महिलाओं का कंट्रीब्यूशन है उसमें उनको जो है रिकॉग्नाइज किया जा सके। अब यहाँ पे एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट लिखी हुई है, eighty-five percent of purchases and closes to twenty trillion dollar in global spending is credited to women। ठीक है, बिल्कुल सही बात है। वुमेन को वैसे भी पसंद होता है और इतना बड़ा कंट्रीब्यूशन तो उनको रिकॉग्नाइज करना चाहिए। खैर चलो अगला देखो, फिर से वही बात है, आप लोगों को चूज करना है इसमें से करेक्ट क्या है। स्टेट गवर्नमेंट की फिस्कल डेफिसिट जो एब्सोल्यूट टर्म है ये वाइडन होकर सिक्सटी एट परसेंट तक हुई है, ninety nine point three trillion dollar. Widest revised fiscal deficit Bihar का देखने को मिला, फिर राजस्थान, फिर छत्तीसगढ़। गुजरात में लोएस्ट रिवाइज फिस्कल डेफिसिट था थ्री पॉइंट वन परसेंट का, फिर झारखंड और फिर कर्नाटका। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा पॉइंट जो है ये आपका करेक्ट है। पहले में बोल रहा है तीनों, दूसरे में बोल रहा है दूसरा इनकरेक्ट है, तीसरे में तीनों इनकरेक्ट है, चौथे में पहला और दूसरा सही है, और पांचवे में सेकेंड एंड थर्ड करेक्ट है। आपको बताना है कौन सा सही होगा, बताइएगा।
ओके, तो मुझे आंसर्स मिल रहे हैं ऑल, यानी कि ऑल करेक्ट हैं, ऑल करेक्ट हैं। ये अड़सठ परसेंट था क्या, बताओ? चलो देखते हैं। स्टेट गवर्नमेंट ने अपने फिस्कल डेफिसिट को वाइडन करके बताया कि भाई ये अठहत्तर परसेंट तक पहुंच चुका है, nine point three trillion dollar तक, ठीक है। अब इसमें इन्होंने ये भी बताया कि वन ट्रिलियन एलोकेट किया गया था interest free loan capex loan की तरह से। ओके, अब आपसे पूछा गया था किसका लोएस्ट है किसका हाईएस्ट है, तो जो लोएस्ट था ये आप लोगों के बिहार का ही था, और हाईएस्ट आप सॉरी लोएस्ट गुजरात का था, हाईएस्ट बिहार का था। तो सबसे ज्यादा बिहार में फिस्कल डेफिसिट, फिर राजस्थान, फिर छत्तीसगढ़, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं गुजरात की, तो गुजरात में आप लोगों का सबसे कम था, फिर झारखंड, फिर कर्नाटका। यहाँ पे अगर आकर आप लोग देखो तो दूसरा और तीसरा पॉइंट तो करेक्ट है, लेकिन जो पहला पॉइंट है ये अड़सठ परसेंट लिखा है, ये अड़सठ ना होकर कितना होगा, अठहत्तर परसेंट, ठीक है। इसके हिसाब से अगर हम लोग बात करते हैं तो two and three are correct. Who has become the first Indian female table tennis player to win a medal at I T T F A T T U Asian Cup tournament at Huamark Indoor Stadium in Bangkok? Manika Batra, Neha Agarwal, Ankita Das, Mouma Das या none of the above? Okay, तो देखो आसान सा क्वेश्चन फिर से है। हाँ, यहाँ भी आपसे पूछा जा रहा है कि कौन ऐसी पहली महिला खिलाड़ी बनी है जो कि मेडल जीती है I T T F Asian Cup के अंदर, तो ये करने वाली आपकी मनिका बत्रा जी थी। Answer will be Manika Batra. कहाँ पर हुआ था वो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अगला देखो, अब आपको बताना है गांधी मंडेला अवार्ड से रिलेटेड यहाँ पे क्या करेक्ट ऑप्शन है। पहला क्या लिखा हुआ है, पहले में लिखा हुआ है, हाँ पहले भी लिखा हुआ है कि इसको फोर्टीन दलाई लामा को दिया गया। फिर it is awarded by a Government of India registered trust, Gandhi Mandela Foundation, the non profit organization. Award is given to personalities who have carried forward the legacies of Gandhi and Mandela. तो आपसे क्वेश्चन में पूछा है कि ये इसमें से कौन कौन सा करेक्ट पॉइंट है, फिर वही ऑप्शन है, बताओ। नोबिता मेंस डे नहीं होता, मेंस डे होता है। हम लोगों ने मेंस डे सेलिब्रेट भी किया था, केक कटवाया था, पिज्जा पार्टी करी थी अपने वहाँ पे जितने भी फैकल्टीज है ना सबके साथ में। पूछना ऐसे वैसे नहीं है, हम लोग सबको इक्वल ट्रीट करते हैं। मेंस डे मनाया गया था, ठीक है, फोटो वोटो भी मैंने डाली थी। ओके, ऑल ही होगा, इतना विश्वास। चलो बात करते हैं। देखो ऑल ही है वैसे। अभी आप लोगों का फोर्टीन दलाई लामा जो है इन्हें कॉन्फर किया गया था गांधी मंडेला अवार्ड। बाकी जो दो पॉइंट थे वो बिल्कुल सही लिखे हुए थे, ठीक है। Next, read the following. अब यहाँ पे देखो भाई, ये आप लोग पॉइंट्स देख रहे हो ना कि जो गांधी मंडेला अवार्ड के लिए चुना गया था उसके लिए कौन आपके वहां पर जूरी में कौन चीफ थे, इस अवार्ड को शुरू कब से किया गया है, ये सब इंपॉर्टेंट है।
Read the uh, read the following and choose the correct option for Kashi Tamil Sangamam, a month long program. It was inaugurated by Yogi Adityanath in Varanasi, Uttar Pradesh. A book titled Tirukural, along with translation into thirty, uh, thirteen language, was released. Objective is to celebrate, reaffirm and rediscover, rediscover the age-old links between Tamil Nadu and Kashi. आपसे पूछा जा रहा है इसमें से क्या करेक्ट है, बताओ। Again an easy question. Okay, easy one, ठीक है, इजी पीजी। इसका आंसर क्या है दोस्तों? इसका आंसर है ग्रेट। इसका भी आंसर है भाई सभी कुछ सही है, ठीक है। यहाँ पे बस एक जो पहला क्वेश्चन, आप पहला पॉइंट देखना है, उसमें ये देखना है कि क्या इसका इनॉग्रेशन योगी आदित्यनाथ जी ने किया था या इनके बड़े भाई मोदी जी ने किया था। यहीं पे एक कंफ्यूजन हो सकता है। और जैसा हमने पहले लाइन में देख लिया प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया था, तो उसके हिसाब से इसका आंसर क्या हो जाएगा? Only option two and three are correct, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of the following is an incorrect option for the World Toilet Day observed on twenty-one of November? Theme is sanitation and groundwater. World Toilet Day celebrates toilet and raise awareness of three point six billion dollar people living without access. Department of Drinking Water, Ministry of Jal Shakti under Swachh Bharat Mission organized Swachhata Run. It is about taking action to tackle global sanitation and uh, achieve Sustainable Development Goal six, water and sanitation for all by twenty thirty. आपको फिर से वही बताना है कि इस पूरे ऑप्शन में कौन सा इनकरेक्ट है, बताइएगा। B is incorrect. Theme twenty twenty-two का sanitation ground water campaign is making the invisible visible, same as World Water Day. Okay, और कोई कुछ बताना चाहेगा? ए गलत है, बी गलत है। चलो तो थोड़ी बातें कर लेते हैं हम लोग यहाँ। हाँ देखो भाई, वर्ल्ड टॉयलेट डे उन्नीस नवंबर को मनता है, ये तो बहुत ईजी है। अब अगर आप लोग देखो सेकेंड पॉइंट, थीम क्या था? सैनिटेशन ग्राउंड वाटर, कैंपेन था making the making invisible visible, यानी कि पहले जो दो पॉइंट्स हैं ये तो बिल्कुल सही हैं, ठीक है, ये भी पॉइंट सही है, ये भी पॉइंट सही है। अब देखते हैं थर्ड पॉइंट, थर्ड पॉइंट भी देख लो। इस दिन को मनाया जाता था कि वो जो थ्री पॉइंट सिक्स मिलियन लोग हैं, बिलियन लोग हैं, उनके पास में नहीं है जो एक्सेस टू सेफ्टी, उनको अवेयर किया जा सके, ये भी सही है। नेक्स्ट देखो, the department of drinking water, ministry of Jal Shakti organise Swachhata run, ये भी अगर आप लोग देखो ये भी पॉइंट आपका सही ही है, ठीक है। लास्ट में क्या है, it is about taking action to, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, गोल सिक्स, ठीक है। आओ देख लेते हैं। अगर हम बात करते हैं, हाँ भाई <coughs> सारे सही हैं क्या?
अच्छा, पहला पॉइंट हम देखिए नवंबर इक्कीस लिखा हुआ है, मैं, मैं बहुत भौकाल में थी। नवंबर इक्कीस नहीं होता है भाई, ये नाइनटीन होता है, ठीक है। सॉरी सॉरी सो सॉरी, पहला पॉइंट ही गलत था, मैं पहला देख ही नहीं रही थी, मैं सोच रही थी ये तो सही लिखा होगा यार, आगे वाला देखते, ठीक है, सॉरी। तो ये नवंबर इक्कीस नहीं, नवंबर नाइनटीन है, सॉरी सॉरी सॉरी। अगला देखो, अगला देख लो फिर। Ministry of State Ministry of Education Doctor Subhash Sarkar gave away the Swachh Vidyalaya Puraskar to national awardee schools in New Delhi. Read the following and choose the correct option. ठीक है, आपसे बोला जा रहा है कि अभी अभी जो स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार दिया गया है इसके कंटेक्स्ट में आपको बताना है इसमें से कौन सा करेक्ट है। पहला, ये थर्ड एडिशन था, ठीक है, और इसमें पार्टिसिपेट करने वाले स्कूल से नाइन पॉइंट फाइव नाइन। जो डिपार्टमेंट है इन्होंने लॉन्च किया है स्वच्छ विद्यालय इनिशिएटिव को दो हज़ार चौदह में। तीसरा, इस अवार्ड के अंदर जो स्कूल्स हैं उन्हें सिक्स ब्रॉड पैरामीटर्स पे क्या किया जाता है, अवार्ड किया जाता है। अब आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट है। ओके बताओ। कॉफी मैडम ने चाय पिया है, मैडम का अटूट विश्वास था कि पहला <clears throat> पहला तो सही ही होगा। <laughs> चलो बताओ भाई। ऑल। अच्छा, स्वच्छ विद्यालय इनिशिएटिव दो हज़ार चौदह में शुरू किया गया था क्या? <clears throat> देखो जरा बातें करते हैं। हाँ, सबसे पहला देखो, मिनिस्टर ऑफ स्टेट एजुकेशन ने स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार दिया है नई दिल्ली में, तो पहला पॉइंट तो आपका सही ही था, ठीक है। अगला, थर्ड एडिशन जो अवार्ड का है इसमें पार्टिसिपेशन देखा गया है nine point five nine lakh schools का, that was also correct, जैसे आप लोग देख सकते हो, ठीक है। जो नंबर ये डेढ़ गुना ज़्यादा हो चुका है, कब से, दो हज़ार सत्रह अठारह से अगर हम बातें करें, ठीक है। डिपार्टमेंट ऑफ डिपार्टमेंट ने लॉन्च किया था स्वच्छ विद्यालय इनिशिएटिव को दो हज़ार चौदह में, ठीक है, ये भी एक पॉइंट था जो आप लोगों ने देखा। और इसके अलावा हाँ ठीक है, <coughs> इनको सिक्स ब्रॉड पैरामीटर्स पे क्या करते हैं, टेस्टिंग करते हैं। तो ये तो आप लोगों ने इसके पहले भी काफ़ी ज़्यादा पढ़ा था कि इनको सिक्स ब्रॉड पैरामीटर्स पे करते हैं टेस्टिंग। ये सिक्स याद रखने की जरूरत नहीं, लेकिन करते हैं। तो अगर हम लोग इस हिसाब से जाते हैं और देखते हैं तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, all of them are correct. Next question देखो, National Education Society for Tribal Student ने किसके साथ में एम ओ you sign किया है ताकि कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम लाई जा सके एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल के टीचर्स और स्टूडेंट्स के लिए? E Vidya Lok, Teach for India, one million one billion, Pratham या नन ऑफ the above? बताओ भाई, नहीं बताओगे?
हाँ भाई, इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? मुझे आंसर्स क्या मिल रहे हैं? वन मिलियन वन बिलियन, बिल्कुल सही बता रहे हो। कल हम लोगों ने नेस्ट के बारे में एक और भी खबर पढ़ी थी, शायद आप लोगों को याद आती हो। चलो मैं आप लोगों से जरा डिस्कस कर लेती हूँ, ठीक है। The answer here is one million one billion. देखो नेस्ट ने जो है वन मिलियन वन बिलियन के साथ में मिलकर के एक एम ओ you sign किया है ताकि ट्रेनिंग कंडक्ट किया जा सके टीचर्स और स्टूडेंट्स के लिए ई एम आर एस की। ई एम आर एस क्या होता है ये मैंने आप लोगों के साथ में सेशन में काफी डीप में डिस्कस कर रखा है, तो आप लोग सेशन देखो अगर अभी तक नहीं देखे हो। इस प्रोग्राम को इंप्लीमेंट किया जाएगा पायलट बेसिस पर दो स्टेट्स में, राजस्थान उत्तराखंड। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप लोग याद रखे रहो, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन ही बनते हैं। एम ओ यू को साइन किया गया था NEST, headquarter New Delhi, autonomous organisation है, मोटा के अंदर बनी हुई है, ठीक है। और इसका वही social innovation future skill initiative है जो कि अलाइन किया गया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के साथ में। Read the following and choose the correct option for third, no money for terror financing. It was held in Mumbai. First conference was held in Paris in twenty eighteen and in Melbourne in twenty nineteen. The conference deliberated on global trend in terrorism and terrorist financing, use of formal and informal channel of fund for terrorism. आपको बताना है इसमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। तीनों करेक्ट हैं, दूसरा गलत है, तीनों गलत हैं, पहले और दूसरे सही है, दूसरे और तीसरे सही है, क्या है बताओ। ओके, मुझे एक आंसर मिल रहा है ई। ई के हिसाब से अगर हम देखते हैं तो दूसरा और तीसरा सही है, पहला गलत है क्योंकि पहला नई दिल्ली आप लोग बता रहे हो। चलो बातें करते हैं, ठीक है। देखो नरेंद्र मोदी जी ने अभी अभी लॉन्च किया है तीसरा no no money for terror, और इसको किया गया था न्यू दिल्ली में। अब मैंने आप लोगों को सेशन में बताया था कि पहला और दूसरा दो हज़ार अठारह उन्नीस में हुआ था, तीसरा दो हज़ार बीस में होना था because of Covid नहीं हो पाया था, पेरिस और मेलबर्न में हुआ था, ठीक है। इसके अलावा जो थर्ड पॉइंट था that was also correct. इसके हिसाब से हम देखते हैं तो ऑप्शन आपका ई करेक्ट होगा, ठीक है। Read the following and choose the correct option for global partnership on artificial intelligence. पहला, India assumed the chair of G P A I at a meeting held in Tokyo for symbolic takeover from France, which is outgoing council chair. G P A I is congregation of twenty member countries. In twenty twenty, India joined the group as a founding, uh, founding member. अब आपको फिर से बताना है कौन सा करेक्ट है, बताइएगा जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ। पवन सिंह का क्वेश्चन एकदम आउट ऑफ the box है। जाकिर हुसैन कॉलेज कैसा है बीकॉम ऑनर्स के लिए?
The answer here is what? Two wrong, twenty five member. Okay चलो बात करते हैं, ठीक है। देखो जरा, इंडिया को अभी अभी जी पी ए आई की अध्यक्षता दी गई है, ठीक है, और जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट मीटी के हैं, इन्होंने जो है अभी यहाँ पर जाकर के रिप्रेजेंट किया था इंडिया को वर्चुअली इस मीटिंग के अंदर जो कि टोक्यो में हो रहा था, ठीक है। और ये जो आउटगोइंग चेयर हमें मिल रहा है ये फ्रांस, सॉरी ये हमें जो चेयर मिल रहा है ये फ्रांस से मिल रहा है क्योंकि इस बारी थे और अभी आउटगोइंग यहाँ के चेयरमैनशिप रहेगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर कि जैसा कि एक्सपेक्टेशन है, as expected, A I is expected to add U S D nine sixty seven billion dollar to Indian economy by twenty thirty five and U S D four fifty to five hundred billion dollar to India's G D P by twenty twenty-five, accounting for ten percent of country's U S D five trillion G D P target. G P A I में पच्चीस मेंबर्स हैं, ना कि बीस मेंबर्स हैं, ठीक है। और लास्ट वाला क्वेश्चन, दो हज़ार बीस में इंडिया ने इसे एक फाउंडिंग मेंबर की तरह ज्वाइन किया था, ठीक है। अरे फिर से ये आ गया, कहाँ चली गई, ठीक है। तो अगर हम लोग देखते हैं ये वाला पॉइंट आपका सही था। अगर हम यहाँ देखते हैं इसके हिसाब से क्या होगा, पहला रॉन्ग होगा, ठीक है, सॉरी सेकेंड रॉन्ग होगा, बाकी फर्स्ट एंड थर्ड करेक्ट होगा। इसके हिसाब से ऑप्शन डी है आपका, क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी मेंबर्स ना होकर के कितने मेंबर्स होते हैं, ट्वेंटी की जगह यहाँ पर ट्वेंटी फाइव होते हैं, ठीक है। Next, Recently, Professor Venugopal Achanta, Director C S I R National Physics Laboratory, New Delhi, has been elected as a member of prestigious International Committee for Weight and Measures. Which of the following is an incorrect option? He was declared an elected member of C I P M in the recently held twenty-seventh General Conference on Weights and Measures. He is among eighteen elected members from different countries and seventh personality in Indian history. During the year nineteen fifty-three, India became a member of C G P M. Government of India enacted Standard of Weight and Measure Act for the first time in nineteen fifty-six. C I P M is a supreme international committee, functions under the authority of C G P M. आपको बताना इसमें से क्या गलत है, नहीं बताओगे? हेलो हाय बाद में करो, पहले आंसर करो। देखो बहुत हौले हौले आंसर्स आ रहे हैं। चलो भाई बातें करते हैं। जो पहला क्वेश्चन, पहला पॉइंट लिखा हुआ है ट्वेंटी सेवेंथ, इसको थोड़ा डिस्कस करते हैं। देखो अभी हाल फिलहाल में जो है आप लोगों के वहाँ पे एक हिस्टोरिक मूव में Professor Venugopal Achanta, who is Director C S I R National Physical Laboratory, has been elected as a member of prestigious International Committee for Weight and Measures. तो अगर हम लोग पहला देखते हैं, ठीक है, यहाँ पे आपका जो पहला पॉइंट है Professor Venugopal Achanta the director of C S I R National Physics Laboratory, सही था, ठीक है, न्यू दिल्ली।
अब अगला देखो, He was declared as an elected member recently held twenty-seventh General Conference on Weight and Measures in Paris, France. ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ था, सेकेंड जो यहाँ पे पहला पॉइंट है that is correct. He is among elected members, eighteen elected members. ठीक है, तो ये भी आपका पॉइंट सही था, he is among the eighteen elected members and seventh Indian personality to join this. ठीक है, तो ये भी आपका पॉइंट सही है। Third, during year nineteen fifty three India became a member of C G P M. अब देखो जरा आप लोग, सी I P M एक सुप्रीम इंटरनेशनल बॉडी है, वो एक अलग पॉइंट है, वो हमने कई बार बात कर रखी है। ठीक है, इंडिया के इस सिंटेक्स में अगर हम लोग बातें कर लेते हैं तो जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, at present C G P M is represented by sixty four member countries and meets every fourth year. ठीक है, the primary objective is to have these eighteen members from eighteen member countries to promote international harmonization. Okay, next आप लोग जरा देखिएगा C S I R N I P L यहाँ पे आप देख सकते हो, और the government of India created Standard of Weights and Measures Act for the first time in nineteen fifty-six to ensure every citizen has access that are reachable to uh, S I unit. During the year nineteen fifty-seven, India became a member of the C G P M. तो यहाँ पे आप लोग अगर पॉइंट्स देखते हो ना, अपने आप वैसे भी बड़ा इजीली क्लियर था कि इंडिया ने इसको इनेक्ट किया है नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में और मेंबर हो गया था नाइनटीन फिफ्टी थ्री में। ठीक है, तो इंडिया जो यहाँ मेंबर हुआ था ये हुआ था नाइनटीन फिफ्टी सेवन में। अब आपको लगता होगा मैडम एक एक पॉइंट क्यों पढ़ रही हैं, मैडम का कुछ नहीं जा रहा है एक एक पॉइंट पढ़ने में, मैडम के लिए ईजी है क्योंकि मुझे रीड करना है, लेकिन जब मैं एक एक पॉइंट पढ़ती हूँ तो वो आप लोग सुनते हो, होपफुली सुनते होगे। सुनने से क्या होता है वो आपके माइंड में रहेगा और फिर जब एग्जाम में जो क्वेश्चन ऐसा भी होगा थोड़ा टफ होगा वो आप लोग कर सकोगे, इसलिए मैडम उसी से पढ़ती रहती हैं। ठीक है, चलो ये किसी से नहीं होगा और ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आ रहे हैं, इसी से मैं ऐसे क्वेश्चंस जो है प्रेफर करती हूँ कराना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Aris Khambata who passed away at the age of eighty-five was an politician, businessman, sports person, singer और एक्टर। बताइएगा। देखो बहुत आसान सा क्वेश्चन है। Aris Khambata who passed away at the age of eighty-five was an politician, businessman, sports person, singer और actor. The answer is what? Business person. ठीक है, चलो Aris Pirojshaw Khambata the founder and chairman of Rasna group. ठीक है, इनके अभी हाल फिलहाल में क्या हुई थी, इनके अभी हाल फिलहाल में डेथ हुई थी, तो he was a business person. Who has won the twenty twenty-two A T P final men's single tennis title in Turin, Italy? Novak Djokovic, Casper Ruud, Roger Federer, Rajeev Ram या जो सैलिसबरी।
The answer is, आज का क्वेश्चन काफ़ी टफ है। कुछ दिन पहले मुझसे एक बच्चा बोल रहा था कि मैम अब जो आप क्वेश्चन करा रहे हो वो बहुत ईजी क्वेश्चंस करा रहे हो, और मुझे यही लग रहा था कि क्वेश्चंस तो अभी भी मैंने यार टफ ही रखे। इनफैक्ट मुझे अपने क्वेश्चन के लेवल और कंटेंट का लेवल कंपैरेटिवली ज़्यादा अच्छा दिख रहा था, तो मुझे इस बात पर थोड़ा लगा कि यार ईजी हो रहा है क्या, बट मुझे नहीं लगता ईजी हो रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है कि हाँ we are bringing good content here. यहाँ पे आंसर्स क्या मिल रहे हैं? नोवैक जोकोविक which is correct, ठीक है। तो नोवैक जोकोविक जी जो है इन्होंने नॉर्वे के कैस्पर रूट को अभी हराया है और सिक्स्थ ए टी पी फाइनल था। यही कल आप लोगों के एग्जाम में था ना, जिस दिन मैं आप लोगों को ये न्यूज़ कराई थी उस दिन मैंने आपसे बोला था कैस्पर रूट की कंट्री देखनी है, ठीक है। ऐसे ही छोटे छोटे क्वेश्चंस होते हैं जो आपसे पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, फिर से आपको बताना है पीएम किसान से रिलेटेड कौन सा करेक्ट है। इसको लॉन्च किया गया था चौबीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को। इस स्कीम के अंदर छः हज़ार रुपये पर ईयर दिया जाता है तीन इंस्टॉलमेंट में। अभी रिलीज किया जा रहा है, the release of benefit for any installment under P M Kisan has now crossed ten crore farmers from three point one six crore for the first installment, more than three times increase in three years. आपको बताना है करेक्ट कौन सा है। देखो पहला दूसरा तीसरा तीनों, दूसरा इनकरेक्ट है, पहला दूसरा तीसरा तीनों इनकरेक्ट है, पहला दूसरा करेक्ट है, दूसरा तीसरा करेक्ट है। बताइएगा क्या आंसर होगा। नो विजय तुमने नहीं बोला था, ये ग्रुप पे मुझे किसी ने बोला था, तुम नहीं बोले थे, कोई और बोल रहा था मुझे। ओके, तो इसका आंसर क्या है? ए ए ए ए ए, तीनों करेक्ट है तुम लोग बोल रहे हो। इसकी लॉन्चिंग चौबीस फरवरी को हुई थी क्या? देखो अभी अगर हम बात कर लेते हैं पीएम किसान की, ठीक है, तो देखो पीएम किसान जो योजना है इसमें छह हजार रुपये हर साल दिए जाते हैं किसानों को। अब देखो यहाँ पे जो एक वर्ड लिखा हुआ है ना लॉन्च, मुझे ऐसा लगता है कि शायद से अनाउंसमेंट हुई थी, तो इस वर्ड को मैं एक बार क्रॉस चेक करूंगी। हालांकि जगह जगह यही लिखा रहता है, मुझे ऐसा लगता है शायद से ये आपका जो है ना, हाँ, मुझे क्या लगता है कि शायद से आपकी लॉन्चिंग अप्रैल में हुई थी, इसकी अनाउंसमेंट जरूर की गई थी, ठीक है। तो मुझे जैसा लगता है कि शायद इसकी अनाउंसमेंट हुई थी, बाकी लॉन्चिंग इनकी अप्रैल में हुई थी। Will see it anyway. <clears throat> तो इसका आंसर क्या था आप लोगों का? इसके हिसाब से आंसर आपके सारे के सारे सही थे। पीएम किसान एक योजना होती है जो सरकार दो हज़ार उन्नीस में के अंतरिम बजट में जो है अनाउंस करी थी, जिसके हिसाब से जितने भी फार्मर फैमिलीज हैं उन्हें छः हज़ार रुपये सालाना दिए जाएंगे तीन इंस्टॉलमेंट्स के अंदर। इसके साथ में अभी बताया गया कि अभी जो नंबर ऑफ फार्मर्स हैं, इनकी जो काउंट है ये दस करोड़ से ज़्यादा हो चुकी है, जो अगर पहली बार देखें जब लगभग तीन करोड़ थी उसकी तिगुना है। अगर हम इस हिसाब से देखते हैं तो तीनों आपके क्या हैं, करेक्ट हैं।
Which new fund has been announced at C O P twenty-seven? Loss and damage, coastal rehabilitation, G H G stock, pay for emission, none of the above. बताइएगा। अनाउंस था ना, मुझे भी ऐसा ही लग रहा है क्योंकि उस टाइम पर उसकी अनाउंसमेंट नहीं नहीं लॉन्चिंग पहले हुई, लॉन्चिंग बाद में हुई थी, लेकिन उसमें कवर किया जा रहा था दो हज़ार अठारह दिसंबर या नवंबर के भी फार्मर्स को, ऐसा कुछ था। लॉन्चिंग इनकी गोरखपुर की और अप्रैल से की गई है, मुझे ऐसा याद आ रहा है ऐसा scenario. We will discuss on the same thing in our next session, ठीक है। चलो खैर इसका आंसर दो। Loss and damage fund, yes correct, ठीक है। देखो जरा, delegates at U N climate conference in Sharm el Sheikh, Egypt thrashed out an agreement to establish a loss and damages fund to compensate the most vulnerable countries for damages from climate linked. अब जब मैंने आप लोगों को उस दिन क्लास में बताई थी पूरी लॉस एंड डैमेज फंड, तो मैंने आपको ये भी बताया था लॉस एंड डैमेज की डेफिनेशन क्या है, इस फंड के अंदर किसे किसे इंक्लूड किया जाएगा। मैंने हर एक चीज़ आपको बहुत डिटेल में एक्सप्लेन करी थी, नहीं देखी हो तो जाकर सेशन देख लो, वहाँ पे आप लोगों को काफ़ी कुछ याद रहेगा, ठीक है। तो बाकी यहाँ पे देख सकते हो आप लोग जो एक्सपेक्टेड मॉनेटरी कंपनसेशन है लॉस एंड डैमेज फंड से, इसको एस्टिमेट किया जा रहा है फाइव हंड्रेड बिलियन डॉलर और ये rise rising by two hundred billion dollar annually, ठीक है। तो ये पॉइंट थोड़ा इंपॉर्टेंट था, इसके हिसाब से अगर हम देखते हैं पहला आपका सही है। Read the following and choose the correct option for Handbook of States on Indian States released by R B I. <clears throat> Gujarat has highest construction workers average daily wage followed by Jammu Kashmir, Tamil Nadu. Gujarat reported highest G F C F of over seventy-two thousand crore. Sorry, I hope तुम लोग के कान के पर्दे ना फटे हो। The density of population remains the highest in National Capital Region followed by Chandigarh. आपको बताना क्या है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट है। तीनों करेक्ट हैं, two is incorrect, one two and three are incorrect, one and two are correct, two and three are correct. बताइएगा। ओके, मुझे क्या आंसर्स मिल रहे हैं? ऑल, सारे करेक्ट हैं, इसमें सारे पॉइंट करेक्ट हैं। You people sure? पहला देखो, पहले में बोल रहा है Gujarat has highest construction workers average daily wage, wage की बात कर रहा है, गुजरात में हाईएस्ट ऐसा है क्या? देखो केरल, जम्मू कश्मीर और तमिलनाडु में हाईएस्ट वेज था। मैंने कितनी बार आपको बताया, ये मैं आपको ये भी बताती थी, केरल में भाई आठ सौ है और गुजरात में वही तीन सौ या ढाई सौ है, बहुत ही कम है कंपैरेटिवली। तो पहला वाला ऑप्शन तो आपका ऐसे ही रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि वो केरल में है। गुजरात में सबसे ज्यादा लोग जाते हैं वहां पे काम करने, पर वहां पे बहुत ही कम वेज है, ठीक है। देखो आर बी आई की लेटेस्ट रिपोर्ट जो आई है स्टेट्स ऑन इंडियन स्टेट, इसमें ऐसा बताया गया है डेली वेज कंस्ट्रक्शन वर्कर जो केरल में है वो eight thirty seven point three rupees per day पा रहा है, ठीक है। और सबसे कम जो है ये आपका त्रिपुरा में ढाई सौ पाता है, सोचो। खैर तमिलनाडु जो है ये सेकंड पर है फोर सेवेंटी एट के साथ, सॉरी जम्मू कश्मीर के बाद फिर तमिलनाडु आ जाता है थर्ड। इसके बाद अगर हम बात करते हैं ग्रॉस फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन की, तो ये गुजरात की हाईएस्ट है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो। अगर हम लोग ऑप्शंस को देखते चलते हैं, सॉरी अगर हम लोग ऑप्शंस को देखते चलते हैं तो ये आप लोग देख, हाँ the density of population remains highest in N C R followed by, ठीक है, तो ये आप लोग देख सकते हो, लिखा भी हुआ है, sorry the density of population remains highest in national capital region followed by Chandigarh. इसके हिसाब से हम देखें तो पहला रॉन्ग था क्योंकि ये गुजरात ना होकर के गुजरात की जगह क्या है, ये है Kerala. Two and three are correct, यानी ई। अगला क्वेश्चन देखो, read the following and choose the correct option. पहला, आर बी आई ने अलाउ किया एच डी एफ सी और केनरा को कि अपना स्पेशल वोस्ट्रो अकाउंट खोल सकते हैं ताकि ट्रेड कर सके रूपी में रशिया के साथ। ब बैंक और वी टी बी बैंक जो कि लार्जेस्ट और सेकंड लार्जेस्ट बैंक है रशिया के, ये पहले फॉरेन लेंडर्स हैं जिन्हें अप्रूवल दिया गया था आर बी आई के द्वारा। वोस्ट्रो अकाउंट्स अकाउंट्स होते हैं जो एक बैंक अपने जो एक बैंक होल्ड करता है on behalf of another, often a foreign bank, and this forms a key part of the correspondent banking. आपको बताना है इसमें से कौन सा पॉइंट करेक्ट है, बताओ। नहीं बताओगे? चलो दोस्तों देखो, बहुत ही आसान सा पॉइंट है। मुझे दो आंसर्स मिल रहे हैं, हैरी और Sasmita, both are answering A, answering A. Vijay is answering D, Manisha is answering A. चलो बात करते हैं, ठीक है। आपसे पूछा है क्या है कि इसमें से कौन सा पॉइंट आपका करेक्ट है, ठीक है। देखो आर बी आई ने अलाउ किया एच डी एफ सी और कनारा को कि ये लोग अपना स्पेशल, वो तो सही था, ठीक है। वोस्ट्रो अकाउंट क्या होते हैं, एक बैंक जो ऑफन होल्ड करता है दूसरे बैंक में ताकि वो उनके अपने कस्टमर्स को क्या कर सके, सर्विस प्रोवाइड कर सके। थर्ड सही था। अब यहाँ पे जो एक और पॉइंट आ रहा था वो ये आ रहा था कि गवर्नमेंट ने नौ बैंकों को परमिशन दी थी कि वो अपना अपना क्या कर सकते हैं, अकाउंट्स जो है अपने वहां पर वोस्ट्रो अकाउंट्स ओपन करा सकते हैं। Sberbank and V T B bank, the largest and second largest bank of Russia respectively, were the first foreign lenders to receive approval, ठीक है। तो ये पॉइंट में थोड़ी सी कंफ्यूजन हो सकती थी, अगर हम देखें तो ये तीनों पॉइंट सही है। इसके हिसाब से option one two and three are correct. Recently, India and who have signed the intent of cooperation on high performance computing, weather extreme and climate modeling and quantum technologies. बताइएगा।
बताओ भाई सभी लोग क्या आंसर होगा। पूछा क्या जा रहा है आपसे? पूछा जा रहा है कि अभी अभी भारत ने किसके साथ में मिलकर के एक intent of cooperation high performance computing, weather extreme और क्लाइमेट मॉडलिंग पे किया। ये किसके साथ की है? ई यू के साथ की है। Next, which country has signed world's longest gas supply deal with China? ये करने वाली कौन सी कंट्री थी दोस्तों? ये करने वाली कतर थी। इन्होंने गैस सप्लाई डील अभी साइन की है और इसमें इन्होंने बताया है कि एक सौ छब्बीस मिलियन टन्स पर ईयर ये लोग भेजेंगे दो हज़ार सत्ताईस तक, और ये जो पूरा पूरा सप्लाई डील है सत्ताईस साल का है। Parliament of which country has approved F T A with India? ये किसने किया है? ऑस्ट्रेलिया ने किया है। बहुत डिटेल में इसको हमने अपने सेशन में कर रखा है, अगर आपने अभी तक नहीं किया then please go and attend the session. According to a report from Institutional Investor Advisory Services and A P G Asset Management, the current pace women's representation on companies board in India will reach thirty percent only by twenty fifty-eight. ठीक है, जिस हिसाब से जो वुमेन्स एक एक परसेंट करके बढ़ रही हैं, अगर इसी तरह से इनका पेस रहा तो जो वुमेन रिप्रेजेंटेशन किसी कंपनी के बोर्ड में है वो तीस परसेंट पहुंचते पहुंचते दो हज़ार अंठावन लग जाएगा। अगला क्या है? Who among the following has joined advisory board of India Sotheby's International Realty? तो इसे ज्वाइन करने वाले कौन है? पूर्व रह चुके नीति आयोग के वाइस चेयरपर्सन राजीव कुमार जी। ठीक है, ये हम लोगों ने कर रखा था। Which company has received approval of Environment Ministry's expert panel for a submarine cable for high capacity and high speed internet connectivity from India to Europe? तो ये करने वाली आपकी रिलायंस है, और ये कैसे कैसे इस केबल को लेकर के जाएगी? I E X and I A X, ये भी हमने डिस्कशन कर रखी है। Who has distributed seventy-one thousand appointment letters to newly inducted recruits under Rozgar Mela? रोजगार मेला में दस लाख युवाओं को नौकरी दी जाएगी grade A B C D level में। और हाँ, इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा आपका नरेंद्र मोदी जी ने अभी अभी दिए। मैक्सिमम जो है ये सी ए पी एफ को जवान सी ए पी एफ के जवानों को दिया गया है। अब देखो, इंडो पैसिफिक रीजनल डायलॉग से रिलेटेड आपको बताना है कि जो लिखा हुआ है कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। अभी जो हाल फिलहाल में हुआ है फोर्थ एडिशन था, ये टोक्यो के अंदर हुआ था। इसका थीम था operationalising the Indo Pacific Ocean Initiative. अब आपको बताना है इसमें क्या करेक्ट है। तीनों करेक्ट है, दूसरा गलत है, पहला दूसरा तीसरा तीनों इनकरेक्ट है, पहला और दूसरा सही है, दूसरा या तीसरा सही है। बताओ जरा फटाफट। अब अगर हम यहाँ पे बातें कर लेते हैं, सेकेंड पॉइंट को ध्यान देते हैं। देखो, फोर्थ एडिशन हुआ है I P R D का जो कि दिल्ली में हुआ है। इसी के साथ हमें पता चल गया कि सेकेंड पॉइंट तो आपका गलत है। थीम देख लेते हैं हम लोग। थीम जो था ये था operationalising Indo Pacific Ocean Initiative, यानी कि तीसरा पॉइंट चाहिए। इसके हिसाब से two is incorrect. Who has been appointed as new C E O of Disney? Bob Iger, Bob Chapek, Amy Chang, uh, Reed Hastings, none of the above. तो ये तो हम लोगों ने डेली क्वेश्चन में भी कर रखा है, है ना, और वन लाइनर टाइप है, इजी जो आसानी से हो सकता है। इसका आंसर क्या है दोस्तों? ये बॉब आइगर को किया गया, बॉब चेपेक रिप्लेस हुए। हमने कई बार इसे देख रखा है, ये सेम क्वेश्चन हमने किया था, इजंट it?
Which South East Asian country was struck by a deadly earthquake? तो ये कौन था? इंडोनेशिया, ठीक है। What is the theme of World Antimicrobial Awareness Week observed from November eighteen to twenty-four? बताइएगा थीम क्या था इस बार का, बताओ बताओ बताओ। आपसे थीम पूछा जा रहा है कि इस बारी का थीम क्या था। देखो जरा हम बातें करते हैं। World anti microbial awareness week, इसको ऑब्जर्व किया जाता है अट्ठारह से चौबीस नवंबर तक, ठीक है। और इस एम इस पूरे पूरे वीक का मकसद यही होता है कि एंटीबायोटिक के बारे में, या आप लोग कह सकते हो एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस के बारे में लोगों को बता सकें। थीम इस बार का था preventing anti microbial resistance together. आपसे पूछा भी यही था कि थीम क्या था, तो आप लोग देख सकते हो पहला पॉइंट करेक्ट है। Read the following and choose the correct option for Handbook of Stat on Indian State released by R B I. Karnataka came at the top position when campaign when uh, comparing the total installed capacity of grid interactive renewable power of all states of the country. It was ninth edition of the report. Publication covers sub-national stats on socio-demographic, state domestic product, agriculture, price wages, industry infra, banking and fiscal indicators across Indian states over various time period ranging from nineteen fifty-one to twenty twenty-one twenty-two. आपको यहाँ पे बताना क्या है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। पहला ऑप्शन अगर आप देखो करेक्ट ही है। सेकेंड पे हमें देखना है कि ये कौन सी इसकी एडिशन थी, because ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। देखो कर्नाटका वाज the one जहाँ पे सबसे ज़्यादा रिन्यूएबल पावर इंटर ग्रिड इंटरैक्टिव लगा है, वो सही था। जो स्टेट है यहाँ पे टोटल इंस्टॉल कैपेसिटी कितनी की है दोस्तों, fifteen thousand four sixty three megawatt की, ठीक है। तमिलनाडु आपका जो है ये, हाँ Tamil Nadu was second and Gujarat was third. ये जो रिपोर्ट आई थी इसकी सेवेंथ एडिशन थी। इसके अलावा ये वाला पॉइंट आप लोग देख लो, थोड़ा इंपॉर्टेंट था, ये लिखा भी हुआ था। जो पब्लिकेशन है ये कवर करता है सब national state, socio demographic, socio domestic product, infra banking and fiscal indicator across Indian states over various time periods ranging from nineteen fifty one to twenty twenty one twenty two. अगर अब आप यहाँ पर देखते हो तो ये देखोगे जो आपका सेकंड पॉइंट है that is incorrect, because ये नाइन्थ नहीं होकर सेवन्थ है, बाकी सब सही है, तो two is incorrect. Which of the following is an incorrect option for National Adventure Award called Tenzing Norgay? Award is given in four categories: land adventure, water adventure, air adventure and lifetime achievement. Naina Thakur won under the land category. Shubham Dhananjay Vanmali under water adventure. Group Captain Kunwar Bhawani Singh won the lifetime achievement. Award includes a statute, certificate and award money of fifteen lakh each. बताइएगा, इनकरेक्ट पूछ रहा है, फटाफट बताओ दोस्तों सभी लोग, नहीं बताओगे।
आओ देखते हैं हम। मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स ने अभी अभी अनाउंस किया है T N N A A for the year twenty twenty one. इसको चार कैटेगरी में देते हैं, land, water, air, life time. इस साल का जो नेशनल सिलेक्शन कमेटी था इसको बनाया गया था chairman chairman person of the secretary. Based on the recommendation of committee and after due scrutiny government has decided Naina Dhakad को लैंड एडवेंचर के लिए जाएगा, शुभम धनंजय वनमली को वाटर एडवेंचर के लिए, और group Kunwar Bhawani Singh Samyal life time achievement के लिए दिया जा रहा है। ठीक है, तो ये आप लोग देख सकते हो। अब अगर हम लोग यहाँ पर फोकस करते हैं, ये जो तीन पॉइंट थे आपके, ये तो तीनों सही थे, चार कैटेगरी में दिया जाता है, ये भी होता है। ये पॉइंट को फोकस कर लेते हैं, ई को। The awardees will receive the award from President of India along with sport awardees on thirtieth. They will receive statute, certificate and award money of fifteen lakh. ठीक है, सॉरी, तो वही चीज़, ये तो मैं सही भी की थी कल। नैना को भी मिला है ई ई ई, ये मैं अलग से सही की थी और उसके बाद से लग रहा है ये सही से सेव नहीं हुआ। चलो मैंने अपनी अकल यहाँ लगा दी और ये गड़बड़ हो गई। ठीक है, चलो खैर, अब वही बात है भाई, कुछ ना कुछ एक गलत हो ही जाता है because class का प्रेशर ज़्यादा है। ठीक है, इसे मैं सही करके आप लोगों को दे देती हूँ। ओके, एनीवे, चलो अगला देखो, recently the ministry of fisheries, actually क्या होता है, मैं जब उसे सही की थी तो मैंने अपना दिमाग लगाया होगा और मैं सेव नहीं करी होंगी। ठीक है, तो ये आलम हो गया इसके साथ में। चलो खैर, रिसेंटली the मैंने यहाँ पर जो है ना इसे लाइफ टाइम अचीवमेंट हटा करके और दूसरा कैटेगरी जोड़ दिया था, तो मुझे लगा था कि वो अभी आएगा, लेकिन वो कहीं आया नहीं, गलत ही होता गया। Recently the Ministry of Fisheries Animal Husbandry Dairying announce the National Gopal Ratna. It will be awarded in how many category? Category और प्राइस मनी मैंने सब आपको बताया था, सब सही, नो प्रॉब्लम, क्या कह सकते हैं, we are not left with any other option. चलो बताओ भाई, इसका आंसर मुझे क्या मिल रहा है? बी। पहला आंसर आया डार्क गेमिंग से, he is answering B. Anyone else जो कुछ बताना चाहता है? नहीं बताओगे? बी, ठीक है, यस। ये आपका तीन कैटेगरी में अवार्ड किया गया था, highest, second highest, third highest कितने अवार्ड दिए जाते हैं ये भी डिस्कस हो रखा था। अब देख लो फिर से क्या पूछा जा रहा है कि International Day for Elimination of Violence Against Women के कंटेक्स्ट में क्या करेक्ट है।
तो पच्चीस नवंबर को मनाते हैं। इसका थीम था unite activism to end violence against women and girls. एक रिपोर्ट आई है progress on the sustainable development goal the gender snapshot twenty twenty two, इसको पब्लिश किया गया United Nation Women, U N Department of Economic Social Affair in September, जिसने हाईलाइट किया कि दस वुमेन एंड गर्ल्स जिनकी उम्र होती है फिफ्टीन से फोर्टी नाइन, ये सब्जेक्टेड होती है सेक्सुअल या फिजिकल वायलेंस के अपने इंटीमेट पार्टनर के थ्रू। ट्वेंटी ट्वेंटी वन की ये रिपोर्ट है। आपसे पूछा जा रहा है इसमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। पहले में बोला जा रहा है तीनों है, दूसरे में बोल रहा है दूसरा गलत है, तीसरे में तीनों गलत है, चौथे में पहला और दूसरा सही है, और पांचवें में दूसरा और तीसरा सही है। बताइएगा। एक आंसर मिला which is D. D के हिसाब से पहला और दूसरा गलत है, देखो सही है, सॉरी। सात फरवरी दो हज़ार दो हज़ार में जनरल असेंबली ने अडॉप्ट कर लिया था और बोला था कि हर साल पच्चीस नवंबर को International Day for the Elimination of Violence Against Women celebrate किया जाएगा। तो अगर हम इस पॉइंट को यहाँ पर देखते हैं, ये पॉइंट बिल्कुल सही है, ठीक है, कि पच्चीस नवंबर को ये सेलिब्रेट होता है। Theme unite activism to end violence against women and girls, अगर हम यहाँ देखते हैं तो दूसरा, सॉरी यहाँ देखते हैं तो दूसरा पॉइंट भी आप लोगों का बिल्कुल सही है। इसके अलावा इंटरनेशनल डे फॉर सॉरी अगर हम बात करते हैं, एक रिपोर्ट आई थी progress on the sustainable development goal the gender snapshot twenty twenty two. मैंने आपको क्लास में भी कहा था कि आपको पढ़ना होगा कि इसे पब्लिश किसने किया था, ठीक है। You United nation women और Department of Economic and Social Affair ने इसे पब्लिश किया था और उसमें इन्होंने बताया था कि जो भी वॉयलेंस होता है ये बहुत बड़ा एक फैक्टर है जिससे कि हम लोग ग्लोबल जेंडर इक्वालिटी दो सौ छियासी साल लग जाएंगे हमें अटेंड करने में। इसके अलावा इन्होंने ये भी कहा था कि दस महिला या फिर बच्चियां जिनकी उम्र पंद्रह से उनचास साल की है वो कहीं ना कहीं सेक्सुअल या फिजिकल असॉल्ट की शिकार होती हैं अपने पार्टनर के द्वारा। उसके हिसाब से क्या हो जाएगा, all of them are correct, ठीक है। चलो दोस्तों कुछ और क्वेश्चंस हैं, ठीक है, वो आप लोग कर लेना after the session. I hope आप लोगों को सेशन अच्छा लगा। आप लोग अपना कमेंट बॉक्स में जाकर फीडबैक दे सकते हो, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम that अभी दस बजे से आप लोगों की एक क्लास है, यहाँ पे हम डिस्कशन करेंगे कि हमारी स्ट्रेटेजी क्या होने वाली है। साढ़े दस से हमारी क्लास होगी जहाँ हम डिस्कस करेंगे क्या क्या क्वेश्चंस आए थे जी ए में, ठीक है। तो चलो फिर मिलते हैं। आज हम लोग अभी दो बार और मिलने वाले हैं सेशन के बाद। तब तक के लिए घर पे रहो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो। Have a great day ahead. जय हिंद, जय Bharat. God bless you people, love you, bye bye.